नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 31 जुलाई 2023 के एडिटोरियल एनालिसिस और करंट अफेयर्स एनालिसिस में आपका स्वागत है। बहुत सारी इंपॉर्टेंट न्यूज़ हैं, चार एडिटोरियल की न्यूज़ हैं और 10 आज करंट अफेयर्स की न्यूज़ है, तो बहुत होलिस्टिक होने वाला है आज का ये पर्टिकुलर एडिटोरियल एनालिसिस। लेक्चर की PDF आपको हमेशा की तरह Telegram ग्रुप में मिल जाएगी। यूट्यूब पे इस वीडियो को देख रहे हैं तो Telegram ग्रुप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, या फिर Harshit Dwivedi वीडियो सर्च मारिए Telegram के अंदर, लगभग छप्पन हजार फॉलोअर्स वाला ग्रुप यहाँ पे ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे मेरी पिक भी लगी होगी। उसके साथ साथ मेरी वेबसाइट www.harshitdwivedi.com के स्टडी मटेरियल सेक्शन में भी ये PDF आपको मिलेगी। मेरी ऐप Harshit Dwivedi Education के स्टडी मटेरियल सेक्शन में, और ये ऐप एंड्रॉयड और आईओएस दोनों पे अवेलेबल है, वहां पे भी आपको PDF मिल जाएगी। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए अपने आज के इस एनालिसिस को शुरू करते हैं। एडिटोरियल में ओवरऑल दो आर्टिकल्स इंपॉर्टेंट है। एक तो वैसे तो चार आर्टिकल्स इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे आपको दो नजर आ रहे हैं। एक तो भीम कोरेगांव केस में जो सुप्रीम कोर्ट का बेल ऑर्डर इशू हुआ है, और उसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट जो समय समय पे राज्य की सरकारों को और केंद्र की सरकार को बोलता रहता है कि भाई अपने अपने इलाके में मॉब वायलेंस को कम करिए, इससे रिलेटेड एक आर्टिकल। इसके साथ साथ बता दूं दोस्तों, मेंटरशिप कोर्स यहाँ पे लॉन्च है। कल की डेट में मेंटरशिप कोर्स में जो ethics through examples and formulas वाली सीरीज है, वहां पे तीन टर्मिनोलॉजीज और ऐड की गई हैं। टर्मिनोलॉजी 11 परसुएशन से रिलेटेड है, टर्मिनोलॉजी 12 ये रिलेटेड है कंसीक्वेंशियलिज्म, यूटिलिटेरियनिज्म एंड डिओंटोलॉजिकल थ्योरी और टीलियोलॉजिकल। देखिए कंसीक्वेंशियलिज्म को टीलियोलॉजिकल थ्योरी भी बोला जाता है, तो कंसीक्वेंशियलिज्म के अंदर आता है यूटिलिटेरियनिज्म। तो ये दो कॉन्सेप्ट एथिक्स के हमने बहुत डिटेल में यहाँ पे सीखे हैं, और ये डिओंटोलॉजिकल थ्योरी से, डिओंटोलॉजिकल एथिक्स से कैसा अलग है, इसको मैंने डिटेल में समझाया। वैसे तो ये एक बड़ा ही ट्रिकी कंसेप्ट है, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन और सोशियोलॉजी के बच्चे इस पर्टिकुलर कंसेप्ट को पढ़ते हैं, बट एथिक्स के रिस्पेक्ट में भी इस प्रकार के कंसेप्ट इंपॉर्टेंट होते हैं, तो इनको भी यहाँ पे कवर कर रहा हूँ। और साथ साथ तेरहवीं टर्मिनोलॉजी वर्च्यू एथिक्स भी यहाँ पे अपलोड हो चुकी है। तो ये तो कल एथिक्स की वीडियो हो गई, उसके साथ साथ लगातार करंट अफेयर्स की वीडियोस बन के अपलोड इस पर्टिकुलर मेंटरशिप कोर्स में होती रहती हैं। आपको मेन पेज पे और अलग-अलग फोल्डर्स में वीडियो मिल जाएंगी, आप चाहें तो एक बार डेफिनेटली इनको रेफर कर सकते हैं। काफी मेहनत से मेंटरशिप कोर्स बनाया हुआ है, if you want you can opt for it. तो चलिए, सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे बेल ऑर्डर ग्रांट किया है वर्नन गोंजाल्विस को और अरुण फरेरा को। देखिए, अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट के अंदर एनआईए ने इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी थी भीम कोरेगांव केस की। 31 दिसंबर 2017 को अलगार परिषद हुई, वहां पे कुछ भड़काऊ भाषण दिए गए। उस भड़काऊ भाषण के चलते अगले दिन ही, मतलब फर्स्ट डे ऑफ 2018 जनवरी, बवाल शुरू हो गया, वायलेंस हुआ, कुछ लोगों की जान भी गई, बहुत सारे लोगों को चोटें भी लगी। अब जब एनआईए ने यहाँ पे इन्वेस्टिगेशन की तब पता चला कि भाई एक ऑर्गेनाइज तरीके से वायलेंस फैलाने का यहाँ पे प्लान था।
अब जिसके ऊपर भी यहाँ पे जो भी इल्जाम लगाया गया सरकार के द्वारा निटी में जाने की बजाय, यहाँ पे बेसिकली बात की जा रही है बेल प्रोविजंस की, अगर आपके अंदर इल्जाम लगाया गया है अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट के अंदर। अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट का जो सेक्शन 43 डी क्लॉज 5 है, इसका यह बोलना है कि no court can grant bail if there are unreasonable grounds to believe, if there are reasonable grounds to believe that accusation is true. मतलब ओवरऑल अगर आपको लगता है कि हाँ भाई रीजनेबल है, इस बंदे ने हो सकता है ये क्राइम किया हुआ है, तो बेसिकली एक्विजिशन सच नजर आ रहा है, इसको बेल नहीं दी जा सकती। अब बात यह कि 2019 में एपेक्स कोर्ट मतलब सुप्रीम कोर्ट ने एक जजमेंट दिया था कि बेल स्टेज पे एविडेंस का डिटेल्ड एनालिसिस नहीं हो सकता। रीजन बीइंग कि भाई एक पर्टिकुलर केस में बहुत सारे विटनेसेस हैं, उन सारे विटनेसेस के स्टेटमेंट्स, टेस्टिमोनीज को लेना पड़ता है। तो बेसिकली ओवरऑल बेल स्टेज पे आप सारे एविडेंस को पेरूज नहीं कर सकते, आपको मोटी मोटी प्रोबेबिलिटीज के बेसिस पे बेल के केस को डिसाइड करना होता है। और अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट का सेक्शन 43 डी क्लॉज 5 सीधे सीधे ये बोलता है कि हल्का सा भी रीजनेबल अगर लॉजिक लगता है तो भैया आपको बेल नहीं देनी, उस बंदे को जेल में बंद रखना है। उसके बावजूद सुप्रीम कोर्ट ने यूएपीए के केस में मिस्टर गंजाल्वेस और मिस्टर फरेरा को यहाँ पे बेल दी है, ठीक है ना। ओवरऑल यहाँ पे कोर्ट ने क्या क्या बोला है कि फर्स्ट ऑफ ऑल कोई भी एविडेंस यहाँ पे डायरेक्टली इस बात को लिंक नहीं करता कि एक्यूज्ड कॉन्स्पिरेसी का पार्ट थे। उसके साथ साथ जिन लेटर्स का यहाँ पे मेंशन किया गया जिसमें एक्यूज्ड के नाम है, ये लेटर्स थर्ड पार्टी द्वारा लिखे गए थे और इन पर्टिकुलर एक्यूज्ड की कस्टडी से नहीं मिले हैं। तो अगर थर्ड पार्टी आपस में अपने आप में कम्युनिकेशन करता है और एक्यूज्ड का नाम लिख देता है और एक्यूज्ड सीधे सीधे उस पर्टिकुलर एक्ट में इन्वॉल्व नहीं है, उसके खिलाफ प्रूफ नहीं है, तो भैया उसे उठा के आप जेल में टिल एटर्निटी बंद करके नहीं रख सकते। उसके साथ साथ अगर आप किसी एक्सट्रीमिस्ट आइडियोलॉजी वाले ऑर्गेनाइजेशन के सेमिनार में बस पार्टिसिपेट भर कर लेते हो तो वो एक ऑफेंस को कॉन्स्टिट्यूट नहीं करता है अंडर सेक्शंस ऑफ 1967 यूएपीए एक्ट, ठीक है। तो ये सब चीजें बताई जा रही हैं। 2018 में जब ये भीम कोरेगांव वायलेंस हुआ था तो बहुत से एक्टिविस्ट, लॉयर्स यहाँ पे अरेस्ट हो गए थे। इसको एक प्रकार की मॉइस्ट कॉन्स्पिरेसी बताया जा रहा था। ओके, अभी के लिए बहुत सारे लोग बेल पे हैं। ओवरऑल भीम कोरेगांव लोग, मतलब ये जो बवाल हुआ था इसमें जो लोग अरेस्ट हुए थे ये कुछ गलत चीजों की वजह से भी न्यूज में रहा। स्टैन स्वामी जी थोड़े बूढ़े थे, इनकी प्रिजन में ही मौत हो गई, तो उसके बाद सुप्रीम कोर्ट को काफी क्रिटिसाइज किया गया कि सही समय पे बेल नहीं दे पाई यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट। तो अब ये जो एक्टिविस्ट यार भीम कोरेगांव में अरेस्टेड थे, इनके बेल को लेकर सुप्रीम कोर्ट थोड़ी सी सीरियस हो गई। तो अगर आप देखो तो तेलुगु पोएट वरवर राव को मेडिकल ग्राउंड्स के बेसिस पे बेल मिली हुई है। जो लॉयर है सुधा भारद्वाज, इनको डिफॉल्ट बेल मिली हुई है चूंकि मिनिमम अमाउंट ऑफ टाइम में इनके अगेंस्ट चार्जशीट फाइल नहीं हो पाई थी, ठीक है भाई।
प्लस यहाँ पे यह बोला जा रहा है कि मेयर अगर आपके पास टेररिस्ट से रिलेटेड वायलेंट आइडियोलॉजी को प्रोपोगेट करने वाला लिटरेचर मिला है, उस लिटरेचर के आधार पर भी आपकी बेल रिजेक्ट नहीं की जा सकती, आपको कन्विक्ट नहीं किया जा सकता। तो यहाँ पे सॉलिड प्रूफ की डिमांड की गई है भीमा कोरेगांव में जो लोग इन्वॉल्व थे उनके क्राइम को प्रूव करने के लिए, और एनआईए ने जो प्रूफ्स यहाँ पे सबमिट किए हैं वो बहुत हद तक इनडायरेक्ट हैं, डायरेक्ट नहीं है, ऐसा बोलना है सुप्रीम कोर्ट का, इसलिए सुप्रीम कोर्ट यहाँ पे बेल दे रही है। ठीक है भाई। और यूएपीए की केसेस में बेल दे रही है जहां पे सेक्शन 43 डी क्लॉज 5 इन्वोक होता है, तो ये भी अपने आप में एक इंपॉर्टेंट जुडिशियल इंटरवेंशन आप कह सकते हैं। फिर rap on the knuckle, Supreme Court has tried to hold states and centre to account on mob violence. भाई देखिए, ये एक बहुत शर्म की बात है यूनियन गवर्नमेंट के लिए और बहुत सारी राज्य की सरकारों के लिए कि इस बात के बावजूद कि सुप्रीम कोर्ट कई बार उनको रिमाइंड कर चुका है पिछले पांच सालों में कि आप कंसिस्टेंटली फेल हो रहे हो मॉब वायलेंस अगेंस्ट मुस्लिम्स को रोकने में, मुस्लिम्स की लिंचिंग को रोकने में, मार्जिनलाइज सेक्शंस के अगेंस्ट जो अत्याचार हो रहा है उसको रोकने में काउ विजिलेंटीज द्वारा। ठीक है, ये जो मॉब वायलेंस होता है, लिंचिंग होती है, you know cow को मार के खा रहे हैं ओवरऑल माइनॉरिटी ग्रुप्स के लोग, इस इल्जाम के बेसिस पे जो अटैक हो जाता है इन लोगों के ऊपर, इनकी जान चली जाती है, इनको चोटें आती हैं, इन अटैक्स को रोकने के लिए कई बार सुप्रीम कोर्ट केंद्र की सरकार को और राज्य की सरकार को डायरेक्शन दे चुकी है, लेकिन उसके बावजूद भी केंद्र की सरकार, राज्य की सरकार ज्यादा कुछ कर नहीं पा रही है। अभी रिसेंटली पिटीशन फाइल की गई National Federation of Indian Women के द्वारा, और इस पर्टिकुलर पिटीशन पे हियरिंग करते वक्त सुप्रीम कोर्ट ने फिर से बोला कि भाई हमने पहले कितनी बार इस बात को लेके you know अपने स्टेटमेंट्स दिए हैं, और फिर से यहाँ पे कोर्ट ने Ministry of Home Affairs Maharashtra, Odisha, Rajasthan, Bihar, Madhya Pradesh और हरियाणा से बोला है कि आप इस पिटीशन पे रिस्पॉन्ड करिए कि आप एक्चुअली में क्या कर रहे हैं ओवरऑल ये जो काउ विजिलेंटिज्म और ये जो मॉब लिंचिंग वायलेंस होता है इसके रिस्पेक्ट में। 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने Tehseen S Poonawalla versus Union of India में क्या बोला था? It is the sacrosanct duty of the state to protect the lives of its citizens and the authorities have the principal obligation to prevent vigilantism of any kind. भैया Tehseen S Poonawalla versus Union of India 2018 judgment, इसको एक लाइन में अपने नोट्स में इनकॉर्पोरेट कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, जीएस पेपर टू में चीज आपके काम की। इस पर्टिकुलर जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला कि ये भैया सरकार की सैक्रोसैंक्ट ड्यूटी है कि वो अपने नागरिकों की जिंदगियों को प्रोटेक्ट करे, उनकी प्रिंसिपल ऑब्लिगेशन है कि विजिलेंटिज्म किसी भी प्रकार का हो, चाहे वो काउ विजिलेंटिज्म ही क्यों ना हो, उसको यहाँ पे रोका जाए। उस समय पे कुछ गाइडलाइंस लाई गई थी जिसमें बोला गया था कि एक नोडल पुलिस ऑफिसर को डेजिग्नेट किया जाएगा हर डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है ना, with the identification of districts, blocks, villages where mob violence and lynchings have occurred in the past years. मतलब वो डिस्ट्रिक्ट्स, ब्लॉक्स, विलेजेस जहां पे पिछले कुछ सालों में मॉब वायलेंस हुआ है, वहां पे एक नोडल पुलिस ऑफिसर को डिप्लॉय किया जाएगा, समय समय पे पुलिस इंटेलिजेंस की जाएगी, इस प्रकार का कोई इंसिडेंस वहां पे हो रहा है इस बात के ऊपर प्रॉपर इंक्वायरी की जाएगी और समय पे you know preventive steps को यहां पे लिया जाएगा ताकि मॉब वायलेंस को और विजिलेंटिज्म को रोका जा सके। तो लिंचिंग, मॉब वायलेंस और काउ विजिलेंटिज्म, It is an incorrect euphemism for criminals engaging in wanton violence against minorities for the purported reason of transporting cattle और स्लॉटर ऑफ कैटल मीट। मतलब ऑब्वियस सी बात होता है ना कि बहुत सारे टेंपो में मीट लेके जाया जा रहा है तो बोला जा रहा है कि भाई ये तो गाय का मीट है। अब चेक किया नहीं गया कि गाय का मीट है या नहीं है, बस अटैक कर दिया गया, लोगों को चोट आ गई। कई केसेस में गाय का मीट मिलता भी है। तो ये सब चीज़ें रुकनी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने Tehseen S Poonawalla versus Union of India में बोला भी है। इस पर्टिकुलर केस को जरूर याद रखिएगा दोस्तों। इस प्रकार के केसेस को, जजमेंट्स को जब आप आंसर्स में कोट करते हैं नंबर मिलते हैं। फिर आ जाते हैं अगली न्यूज पे, a gender paradox in Tamil Nadu. Women are likely to be educated but also likely to receive lower pay than men. देखिए क्या होता है, पूरे देश के अंदर वुमेन मेन के रिस्पेक्ट में कितनी नौकरियाँ कर रही हैं और मेन के रिस्पेक्ट में उनको कितनी तनख्वाहें मिल रही हैं, इस बात को लेकर अक्सर कर बातचीत होती है। अब इस रिस्पेक्ट में वुमेन का क्या पार्टिसिपेशन है तमिलनाडु की इकोनॉमी में, उसको इस पर्टिकुलर आर्टिकल में डिस्कस किया गया। और यहाँ पे एक पैराडॉक्सिकल पिक्चर निकल के आ रही है, ऐसा बोला जा रहा है। पैराडॉक्सिकल पिक्चर मतलब तमिलनाडु एक सदर्न स्टेट है, सदर्न स्टेट्स में सोशल इंडिकेटर्स अच्छे बताए जाते हैं, मतलब वुमेन के एजुकेट होने के चांसेस ज्यादा हैं when we compare to states like Uttar Pradesh and Bihar. ठीक है भाई, लेकिन उसके बावजूद भी तमिलनाडु के अंदर भी वर्क फोर्स में वुमेन का जो पार्टिसिपेशन है और जितना वुमेन को तनख्वाहें वगैरह मिलती हैं, ये उतनी ज्यादा भी प्रोग्रेसिव नजर नहीं आ रही है। तो अगर एक वुमेन है तमिलनाडु में, she is likely to be educated, she is likely to work, she is likely to find work in modern sector of the economy. लेकिन एक और प्रॉब्लम है, she is likely to be paid far lower than men for the same work. जितना काम आदमी कर रहा होगा, आदमी को जितना पैसा मिल रहा होगा, औरत को उससे बहुत कम पैसा मिल रहा होगा, क्योंकि एक्सपीरियंस में सेग्रीगेशन है और व्हाइट कॉलर जॉब्स में वुमेन का इन्वॉल्वमेंट यहाँ पे कम है। अगर आप देखो तो स्टेट इंटरवेंशन वुमेन वेलफेयर के फेवर में बहुत सारे हैं, बहुत सारी free transportation scheme, populist scheme women के फेवर में तमिलनाडु के अंदर चलाई गई हैं। उसके बावजूद भी अगर आप देखो तो डीकेडल फॉल देखने को मिला है पिछले 10 सालों में फीमेल लेबर पार्टिसिपेशन में, ठीक है ना। लैक ऑफ गेनफुल एम्प्लॉयमेंट देखने को मिला है फीमेल लेबर पार्टिसिपेशन में, ऐसा यहाँ पे बोला जा रहा है। 2020-21 की national statistical survey of liaison PLFS periodic labour force survey के हिसाब से जो वुमेन का पार्टिसिपेशन था स्टेट में वो 43% था ओवरऑल यू नो नौकरियों में, when compare to all of India जो वुमेन का पार्टिसिपेशन 32.5% है। तो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के हिसाब से जो वुमेन का पार्टिसिपेशन है वर्क में वो कम है। अगर आप देखो तो 1993-1994 में वुमेन का पार्टिसिपेशन लेबर फोर्स में तमिलनाडु में था 54% और फिर वो यहाँ पे कम होगा, कम होके ये 2004-5 में कितना हो जाएगा 51%, 2017-18 में कितना हो जाएगा 34%। तो 2017-18 में तो बहुत ज्यादा कम हो गया, लेकिन 2017-18 से 20-21 में हो गया 43%। इसको एक इंक्रीमेंट समझने की जरूरत नहीं है, क्योंकि यही नंबर 54% हुआ करता था 1993-1994 में। और ओवरऑल तमिलनाडु में रिसेंट कुछ सालों में जो बढ़ा हुआ फीमेल पार्टिसिपेशन का रेट नजर आया है वो ज्यादातर एग्रीकल्चरल सेक्टर में है, प्राइमरी सेक्टर में ज्यादा है।
बेसिकली देखिए, इस पर्टिकुलर आर्टिकल में तमिलनाडु के अंदर जो वुमेन का पार्टिसिपेशन रेट है डेफिनेटली वो मेन के कंपैरिजन में डिसएडवांटेज है, ये बताया जा रहा है। लेकिन ओवरऑल इन पर्टिकुलर फिगर्स को देख के आपको एक और बात पता चलेगा कि देश की जो बाकी स्टेट्स है, इवन जो इंडस्ट्रियलाइज स्टेट्स हैं गुजरात महाराष्ट्र जैसे, उससे तो अच्छी है तमिलनाडु की परफॉर्मेंस। तो बेसिकली तमिलनाडु में और कैसे चीजों को इंप्रूव किया जा सकता है और कहां कहां पे वुमेन डिसएडवांटेज है उसकी बात की जा रही है। जैसे तमिलनाडु के अंदर जो मॉडर्न सेक्टर्स हैं वो बड़े स्केल पे वुमेन को एम्प्लॉयमेंट देते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप देखो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में और सर्विस सेक्टर में वुमेन वर्कर्स का प्रोपोर्शन है 58% का। यही चीज आपकी गुजरात में 39% है, महाराष्ट्र में 39% है और ऑल इंडिया एवरेज 37% है। तो ऑल इंडिया एवरेज सर्विसेज और मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में वुमेन का 37% है और तमिलनाडु में 58% है। तो ये अपने आप में बहुत प्रोग्रेसिव फिगर है, इसको आप खराब फिगर नहीं बोल सकते हो। फिर अगर आप पूरे देश के अंदर जो भी regular workers, regular women workers हैं मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में, उसमें अगर तमिलनाडु का प्रपोर्शन निकालेंगे तो वो 28% निकल के आता है। जी हाँ, पूरे इंडिया के अंदर मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में जितनी भी वुमेन एम्प्लॉयड हैं 28% तो आपकी तमिलनाडु में है। और अगर आप इस नंबर को गुजरात और महाराष्ट्र जैसे इंडस्ट्रियलाइज स्टेट से कंपेयर करो तो महाराष्ट्र में 13%, गुजरात में 11%। तो इससे क्या पता चलता है कि भाई तमिलनाडु की वुमेन इंडिया के मैन्युफैक्चरिंग और सर्विस सेक्टर में मेजॉरिटी कंट्रीब्यूट करती हैं, भले ही वो तमिलनाडु के अंदर मेन के रिस्पेक्ट में डिसएडवांटेज नजर आए। फिर तमिलनाडु के अंदर जितने भी गवर्नमेंट एम्प्लॉयज हैं 52% वुमेन हैं और ऑल इंडिया जितने भी वुमेन मतलब गवर्नमेंट एम्प्लॉयज हैं उसमें से 36% वुमेन है। तो इस पर्टिकुलर इंडिकेटर पे भी जो तमिलनाडु की वुमेन है वो एडवांटेज नजर आ रही है। लेकिन अब सबसे खास बात दोस्तों यहाँ पे यह है, आर्टिकल जो पॉइंट आउट करता है कि अगर एक पर्टिकुलर वुमेन एम्प्लॉयमेंट पा लेती है तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो हमेशा मेन के साथ इक्विटेबल हालत में होगी। बहुत सारे केसेस में बहुत प्रकार का डिस्क्रिमिनेशन वुमेन को फेस करना पड़ता है। जैसे जो एक डिस्क्रिमिनेशन है वो है वेज डिस्क्रिमिनेशन। ठीक है, एजुकेशन के अंदर वुमेन का एनरोलमेंट ज्यादा है, एम्प्लॉयमेंट बढ़ा, लेकिन एम्प्लॉयमेंट बढ़ा इसका मतलब ये नहीं है कि वो उतना ही पैसा कमाएंगी जितने उनके काउंटर पार्ट मेन कमा पा रहे होंगे। कई बार इक्वल एक्सेस वाली जॉब्स के अंदर भी मेन को पैसा ज्यादा मिल जाता है, वुमेन को पैसा कम मिलता है। अगर आप ऑन एन एवरेज सैलरी निकाल के देखोगे तो तमिलनाडु के अंदर जो रेगुलर जॉब्स में मंथली एवरेज सैलरी है वुमेन की वो है twelve thousand nine sixty nine rupees और यही नंबर मेन के लिए है 17,476। तो वुमेन को मिलते हैं बारह हजार नौ सौ उनसठ रुपए और मेन को मिलते हैं 17,476 रुपए। 2020-21 का ये डाटा है। तो और अगर आप देखो तो 2018 से लेकर 2021 के चार साल के टाइम पीरियड का डाटा निकाल के देखोगे तो मेन को अगर एक रुपया सैलरी मिल रही तो वुमेन को चौहत्तर पैसे मिल रही होगी। वहीं पे ओवरऑल अगर आप you know pan India का निकाल के देखेंगे तो एवरेज इंडियन वुमेन को हर एक रुपए पे सतहत्तर पैसे सैलरी मिलती है। मतलब अगर एक रुपया मेन को मिल रही तो वुमेन को सतहत्तर पैसे मिल रही होगी। ये नंबर गुजरात में पिचासी पैसे, ये नंबर महाराष्ट्र में इक्यासी पैसे है। तो पूरे इंडिया के रिस्पेक्ट में भी तमिलनाडु डिसएडवांटेज है। वेज डिस्क्रिमिनेशन तमिलनाडु की वुमेन को ज्यादा झेलना पड़ रहा है, ये चीज हम देख सकते हैं। इसकी एक वजह यह पता चल सकती है कि ऑक्यूपेशनल सेग्रीगेशन है। व्हाइट कॉलर जॉब जितनी भी है तमिलनाडु में, इसमें केवल बारह परसेंट वुमेन है। ज्यादातर जो वुमेन है वो कंसंट्रेटेड है इन सेमी स्किल्ड और अनस्किल्ड जॉब्स, इसलिए उनके खिलाफ ये वेज डिस्क्रिमिनेशन, जो एवरेज उनकी वेज है वो इतनी फर्क नजर आ रही है। ठीक है, तो भले ही आपने वुमेन के लिए इक्विटेबिलिटी ले आए, उनको आपने इक्वल एजुकेशन प्रोवाइड की, but at the same point of time informal sector में जो वुमेन प्रोवाइड कर रही है उनको overall all additional avenues available करवाना, उनके लर्निंग आउटकम्स को इंप्रूव करना, उनकी स्किल्स को अपग्रेड करना, ताकि वो सर्विस सेक्टर में, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में लॉन्ग टर्म स्ट्रेटजीज के साथ अपने आप को डिप्लॉय कर सके, काम कर सकें और व्हाइट कॉलर जॉब्स में अपने प्रपोर्शन को बढ़ा सकें। फिर अगला, bitter truths in Maharashtra sugar field. Maharashtra के अंदर ये शुगर केन की खेती में किस प्रकार से लेबर्स का you know rights का हनन होता है, इसके बारे में एक आर्टिकल है। देखिए, रिसेंटली जो हाई कोर्ट है बॉम्बे का, उसने सुओ मोटो कॉग्निजेंस लिया है इंट्रा स्टेट वर्कफोर्स के साथ जो कि माइग्रेट करती है महाराष्ट्र में और जिसके खिलाफ बहुत प्रकार का अत्याचार होता है। ये माइग्रेट करते हैं ड्रॉट अफेक्टेड और water scarce region of Marathwada से sugar belt of western Maharashtra की तरफ, जिसको आप बोलते हो इंट्रा स्टेट माइग्रेशन। ध्यान दीजिएगा, ये इंटर स्टेट माइग्रेशन नहीं है, ये इंट्रा स्टेट माइग्रेशन है। इंट्रा स्टेट माइग्रेशन के अंदर एक ही राज्य के आप एक हिस्से से दूसरे हिस्से में माइग्रेट कर रहे हो काम ढूँढने के रिस्पेक्ट में। तो महाराष्ट्र के शुगर कमिश्नर के हिसाब से 2022-23 में जो नेट एरिया था महाराष्ट्र के अंदर शुगर केन का, वो था 1.487 मिलियन हेक्टेयर्स और 203 क्रशिंग फैक्ट्रीज हैं स्टेट के अंदर। इसके चलते 138 लाख मैट्रिक टन शुगर महाराष्ट्र के अंदर प्रोड्यूस होता है। ठीक है, अब देखिए जो इंट्रा स्टेट माइग्रेंट फोर्स है महाराष्ट्र की शुगर केन इंडस्ट्री की, वो इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। इनके दम पे ही पूरी की पूरी शुगर की इंडस्ट्री फल फूल रही है इंडिया के अंदर, इनफैक्ट महाराष्ट्र के अंदर। लेकिन इनको क्रिटिकली प्रेस किया जाता है, सेवरल डिकेड से इनके खिलाफ अत्याचार हो रहा है। इस माइग्रेंट फोर्स की प्रॉब्लम्स को कोई नहीं सुनता। हाई कोर्ट ने एक बार महाराष्ट्र की सरकार को बोला था कि आप एक कमेटी ऑफ ऑफिसर्स बनाइए अलग-अलग डिपार्टमेंट से, एक नोडल ऑफिसर होगा इसमें, ये ओवरऑल सारे इश्यूज को एग्जामिन करेगा। एग्जामिन करने के बाद इन पर्टिकुलर माइग्रेंट वर्कर्स की जो परेशानियाँ होती हैं केस टू केस बेसिस पे इन परेशानियों को सॉर्ट आउट करने के लिए कुछ ओवरऑल यहाँ पे आइडियाज लेके आए जाएँगे, स्टेप्स लेके आए जाएँगे। ठीक है, लेकिन यहाँ पे समझना जरूरी कि राज्य ने क्या क्या किया। देखिए, राज्य की सरकार पॉलिसी डेवलप करती, इंप्लीमेंट करती स्ट्रेटेजिक मेजर्स को, एग्जिस्टिंग लेबर लॉस को ओवरऑल ग्राउंड लेवल पे इंप्लीमेंट करके इफेक्टिव इंक्लूजन करने की कोशिश करती इस प्रिकेरियस माइग्रेंट ग्रुप का। लेकिन एक्चुअली में ज्यादा कुछ देखिए हो नहीं पा रहा। ओवरऑल जो आपका मराठवाड़ा का इलाका है, वहाँ पे प्रोलॉन्ग्ड अनएम्प्लॉयमेंट एग्जिस्ट करता है। जब राबी क्रॉप्स की सोइंग हो जाती है, उसके बाद कई महीनों तक उस पर्टिकुलर इलाके के जो फार्मर्स हैं या लेबरर्स हैं, उनको कोई काम नहीं मिलता। ये वो जगह हैं बीड़, जलना, उस्मानाबाद, लातूर, नांदेड़, परभानी, मराठवाड़ा रीजन के डिस्ट्रिक्ट्स। तो अब ये करें क्या? तो ये जाते हैं sugar belt districts, Sangli, Kolhapur, Pune, Satara, Solapur, Ahmednagar में शुगर केन हार्वेस्टिंग और फैक्ट्रीज में काम ढूँढने के लिए। क्योंकि इनके खुद के इलाके में ड्रॉट कंडीशंस है, क्रॉप फेल्योर है, डेप्ट है, एक्यूट अनएम्प्लॉयमेंट है, तो मराठवाड़ा के रूरल पुअर लेबर के लिए कोई जगह बचती नहीं। वो छोटा मोटा जो पैसा मिले उस पैसे की तलाश में चले जाते हैं आपकी शुगर केन प्रोड्यूसिंग बेल्ट में। और शुगर केन प्रोड्यूसिंग बेल्ट में इनका इंतजार कर रहा होता है एक मिडिल मैन, एक दलाल, जिसका नाम है मुकादम। इसको बोलते हैं लेबर कॉन्ट्रैक्टर। इन लेबर कॉन्ट्रैक्टर्स ने बड़े स्केल पे sugar cane industry, sugar cane के मिल्स के साथ कॉन्ट्रैक्ट कर रखा है। इस कॉन्ट्रैक्ट के तहत ये मुकादम बोलता है इन शुगर केन मिल ओनर्स को कि भाई मैं तुम्हें लेबर की अवेलेबिलिटी दूँगा, ठीक है ना। एक पर्टिकुलर लेबर सीधे शुगर मिल के अंदर जाके काम मांग सके ऐसा बहुत कम होता है, उसको आना पड़ता है मुकादम के पास। और ये हिस्ट्री गवाह है दोस्तों, जहाँ जहाँ पे दलाल बीच में आए हैं वहाँ वहाँ पे चीजें गड़बड़ हुई हैं, फिर चाहे वो शादी हो चाहे वो नौकरी हो, ठीक है। तो अब यहाँ पे ओवरऑल मुकादम ने क्या बोला शुगर फैक्ट्री से कि तुमको हम क्वेटाज अप्लाई करेंगे, लेबर कपल्स अपॉइंट करेंगे, और उसके लिए शुगर फैक्ट्री से पैसा भी ले लेते हैं। तो ऑब्वियस सी बात है, ये जो शुगर फैक्ट्री से पैसा लेते हैं और जो लेबर्स को पैसा देते हैं, इसके बीच में काफी फर्क होता है। तो शुगर फैक्ट्रीज को एश्योर करते हैं supply of large volume of temporary, cheap, reliable और एफिशिएंट वर्कफोर्स। तो ये जो मुकादम सिस्टम है ये फोकल पॉइंट है। माइग्रेंट वर्कर्स मुकादम्स के ऊपर डिपेंडेंट है। तो ये बहुत जरूरी हो जाता है कि ओवरऑल माइग्रेंट वर्कर्स के लिए, लेबर लॉस के लिए ओवरऑल इन मुकादम्स को रेगुलेट किया जाए। और कहीं ना कहीं सरकार इन मुकादम्स को एफिशिएंटली रेगुलेट कर नहीं पाई है, क्योंकि प्रॉब्लम दोस्तों ये है कि ये जो पूरा का पूरा सेक्टर है ना शुगर केन इंडस्ट्री डेवलपमेंट का और प्रोडक्शन का, ये बहुत हद तक अनऑर्गेनाइज्ड है, ठीक है। सीजनल माइग्रेंट्स हैं, कितनी क्वांटिटी में माइग्रेंट्स आएँगे इसका कोई डॉक्यूमेंटेशन है नहीं, इसका कोई नंबर है नहीं, कितने वुमेन माइग्रेंट्स होंगे, कितने चाइल्ड माइग्रेंट्स होंगे, इसका कोई भी इन्यूमरेशन है नहीं, ठीक है ना। समय समय पे एक पीरियोडिक और टाइम बाउंड अगर इन्यूमरेशन एक्सरसाइज कराई जाती है तो हम एक डाटा बैंक मेंटेन कर पाते सीजनल माइग्रेंट्स का, लेकिन ये हम कर नहीं पाए हैं। एक technology aided migration tracking system launch किया गया था 2022 में वुमेन और child development department of Maharashtra government के द्वारा। यह first of its kind project था। ये जो एमटीएस सिस्टम है ये फोकस करता है सीजनल माइग्रेंट्स के ऊपर in the tribal districts to enumerate and track children, pregnant women and lactating mothers. But कहीं ना कहीं ठीक है इसने काम किया है, बट ये फेल कर गया है। It has failed to create a comprehensive picture of seasonally migrating families, their current employment status, wage structure and entitlement coverage.
क्योंकि ओवरऑल जब आप मराठवाड़ा रीजन से इस पर्टिकुलर शुगर प्रोड्यूसिंग बेल्ट में जाओगे तो आप किस समय पे जा रहे हो, ये डॉक्यूमेंट, मतलब समय तो चलो डॉक्यूमेंटेड है, बट कितने बड़े क्वांटम में जा रहे हो, कितनी औरतें हैं, कितनी बच्चे हैं। खास बात दोस्तों ये कि जो बच्चे हैं इनके पास राइट टू एजुकेशन है, लेकिन राइट टू एजुकेशन इनका ब्लेटेंटली वायलेट हो रहा है, क्योंकि इनकी घर के फैमिली मेंबर्स के पास खाने पीने के पैसे नहीं है, तो एजुकेशन कहाँ ये लोग सोचेंगे। जो वुमेन है उनको बहुत स्ट्रेसनेस वर्कलोड से गुजरना पड़ता है। केन मंडल्स को 40-45 किलो को अपने सर पे और अपनी पीठ पे लाद के चलना पड़ता है। वुमेन को बहुत प्रकार के हेल्थ इश्यूज हो जाते हैं यहाँ पे, जैसे कि मस्कुलोस्केलेटल डिसऑर्डर्स, बहुत सारे गायनाकोलॉजिकल इश्यूज हो जाते हैं। इनफैक्ट अगर आप देखो तो बहुत छोटे उम्र की जो लड़कियां आती हैं उनकी शादी वगैरह कर दी जाती है, एडोलेसेंट गर्ल्स से अर्ली प्रेगनेंसीज हो जाती हैं, ट्रेंड बर्थ अटेंडेंट है नहीं। मराठवाड़ा रीजन भी बहुत आप कह लो बैकवर्ड है, और जो शुगर प्रोड्यूसिंग बेल्ट है महाराष्ट्र की वो भी बहुत बैकवर्ड है। तो जो वुमेन यहाँ पे एग्जिस्ट करती है उनके लिए प्रॉपर सोशल वेलफेयर मेजर्स है नहीं, ठीक है। और कई बार इन पर्टिकुलर वुमेन का सेक्सुअल हैरेसमेंट भी किया जाता है मुकादम्स के द्वारा। तो कुल मिला के हालात इन पर्टिकुलर इलाकों में बहुत ज्यादा बुरे हैं। और जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 बोलती है equitable and inclusive education for all, और यहाँ पे जो बच्चे आ रहे हैं इन पर्टिकुलर माइग्रेंट लेबर्स के, उनकी राइट टू एजुकेशन का वायलेशन, ये सब भी यहाँ पे एक मेजर स्केल पे हो रहा है और हम इसको रोक नहीं पा रहे हैं, ठीक है भाई। तो ये सब चीजें ओवरऑल यहाँ पे बोली जा रही हैं। इस अमृत काल के समय पे अगर हमारे देश का इतना बड़ा तबका इतने मेजर स्केल पे डिसएडवांटेज है तो हम अपने देश को किसी भी लेवल से डेवलप्ड तो नहीं बोल सकते, ठीक है भाई। एक बार हाँ वो ये मेंटरशिप प्रोग्राम हो सके तो चेक करें दोस्तों, बीच में मैंने यहाँ पे ओवरऑल एक थंबनेल भी डाल दिया है। चलिए करंट अफेयर्स एनालिसिस पे आ जाते हैं। High court to government, Delhi से एक न्यूज निकल के आई है। इस प्रकार की न्यूज़ को आप एक लाइन में अपने नोट्स में इनकॉर्पोरेट कर लीजिए। कभी-कभी क्या होता है कि आंसर्स को एनरिच करने में ये काम आती है। दिल्ली के अंदर एक यूनिवर्सिटी है गुरु गोबिंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी। एक्चुअली मैं दोस्तों मैं इसी पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी के कॉलेज से पढ़ा हूँ। इसके अंदर एक कॉलेज है, सरकारी कॉलेज है, नेशनल पावर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट। शुरू शुरू में पढ़ने लिखने का मन मन करता नहीं था, तो ठीक है भाई, ओवरऑल एक ऐसे मजे मजे में इंजीनियरिंग की तैयारी की, एक सरकारी कॉलेज मिल गया, वहां से इंजीनियरिंग कर ली, पावर इंजीनियरिंग। तो इस टाइप का चलता था पहले हिसाब। तो इसी गुरु गोबिंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी के ऊपर एक इल्जाम लगाया गया और उससे रिलेटेड एक केस पहुंचा दिल्ली हाई कोर्ट में। देखिए, rights of persons with disability act क्या बोलता है कि डिफरेंटली एबल्ड पर्संस को, कैंडिडेट्स को पांच परसेंट का रिजर्वेशन मिलना चाहिए। अब यहां पे जस्टिस फॉर ऑल करके एक नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, उसने दिल्ली हाई कोर्ट में पिटीशन डाली कि गुरु गोबिंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी केवल तीन परसेंट रिजर्वेशन दे रही है, पांच परसेंट रिजर्वेशन नहीं दे रही है। गुरु गोबिंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी ने दिल्ली हाईकोर्ट में जाके क्या बोला कि नहीं साहब, हम पांच परसेंट रिजर्वेशन ही दे रहे हैं, तीन परसेंट रिजर्वेशन नहीं दे रहे हैं। फाइनली यहाँ पे जब गुरु गोबिंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी के सबमिशन आए, तब दिल्ली हाईकोर्ट ने केस को क्लोज कर दिया, लेकिन केस को क्लोज करने से पहले दिल्ली हाईकोर्ट ने सख्त निर्देश दिए हैं दिल्ली की सरकार को और गुरु गोविंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी को कि rights of persons with disability act 2016 का जो प्रोविजन है कि पाँच परसेंट रिजर्वेशन होना चाहिए डिसेबल्ड लोगों के लिए, इसको प्रॉपर तरीके से ग्राउंड लेवल पे लागू करिए। ठीक है, तो आप कह सकते हो the direction by Delhi high court to Delhi state government and you know the Guru Gobind Singh Indraprastha University to properly implement 5% disability quota as per provisions of Rights of Persons with Disabilities Act 2016 can be said to be an example of judicial activism या फिर जुडिशियल इंटरवेंशन। तो जुडिशियल एक्टिविज्म के रिस्पेक्ट में आपसे कोई क्वेश्चन या एक्टिविज्म या इंटरवेंशन के रिस्पेक्ट में कोई क्वेश्चन पूछा जाए तो आप इस पर्टिकुलर न्यूज को दो लाइनों में कोट करके अपने आंसर्स को एनरिच कर सकते हो। फिर यूपी के अंदर एक न्यूज निकल के आई है। यूपी के अंदर एक यूपी सीएम कमांड सेंटर बनाया गया। देखिए क्या है, ओवरऑल किसी भी राज्य का जो नेता है वो जितना स्ट्रांग होगा उतना ही उसके नीचे के लोग अकाउंटेबल होंगे। वो राज्य का नेता किस हद तक ओवरऑल अपने लोगों की भलाई के बारे में सोच रहा है, ये सब चीजें बहुत मैटर करती हैं। अब उत्तर प्रदेश के जो चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ जी, इन्होंने इनॉग्रेट किया है चीफ मिनिस्टर कमांड सेंटर और यहाँ पे एक सीएम डैशबोर्ड लागू किया जाएगा। तो इस पर्टिकुलर डैशबोर्ड के थ्रू जो अलग-अलग डिपार्टमेंट की परफॉर्मेंस है, जो अलग-अलग आप कह लो मिनिस्ट्रीज की परफॉर्मेंस है, इनको एसेस कर पाएंगे सीएम साहब। और बेसिकली यहाँ पे इस पर्टिकुलर डैशबोर्ड के थ्रू टाइमली सॉल्यूशंस प्रोवाइड किए जाएंगे कॉमन लोगों की प्रॉब्लम के, बेटर इंप्लीमेंटेशन होगा गवर्नमेंट स्कीम्स का। यहाँ पे सीएम योगी की विजनरी अप्रोच फोकस को दिखाया जा रहा है, 24 करोड़ लोग जो है यूपी उनके लिए। यहाँ पे ऑफिशियल्स ऑफ पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन की परफॉर्मेंस को चेक किया जाएगा, municipal corporation, development authorities, universities, various government schemes की क्या परफॉर्मेंस है उसको यहाँ पे चेक किया जाएगा। इस कमांड सेंटर में एक इंटीग्रेटेड डैशबोर्ड होगा, वीडियो वॉल होगी, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग फैसिलिटी होगी, कॉल सेंटर होगा, डिस्कशन, ट्रेनिंग और टेक्निकल रूम्स होंगे, वर्ल्ड क्लास एम्यूनिटीज होंगी। 588 स्कीम्स जो है तिरपन डिपार्टमेंट्स की यूपी के, उनकी स्कीमों को, उनके रिजल्ट्स को इस पर्टिकुलर पोर्टल से इंटीग्रेट किया जाएगा। एक परफॉर्मेंस इंडेक्स यहाँ पे डेवलप किया जा रहा है जिसके बेसिस पे सीएम डैशबोर्ड में ओवरऑल सीएम के सामने इन डिपार्टमेंट्स की सीधी अकाउंटेबिलिटी होगी। और ऑब्वियसली बात है, कोई डिपार्टमेंट अच्छा परफॉर्म नहीं हो रहा तो डांट भी पड़ सकती है। फिर एक और छोटी सी न्यूज है भाई, 30 जुलाई तक 6 करोड़ इनकम टैक्स रिटर्न फाइल हो चुके हैं। 6 करोड़ टैक्स पेयर्स ने अपना इनकम टैक्स रिटर्न फाइल किया संडे इवनिंग तक। ये मैं 30 जुलाई की बात बता रहा हूं, 31 जुलाई तक तो और आ जाएंगे। तो बेसिकली इनकम टैक्स रिटर्न का ये जो नंबर निकल के आया ना 6 करोड़ से ज्यादा, ये अब तक का किसी भी फाइनेंशियल ईयर का सबसे ज्यादा इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करने वाला नंबर है। इसमें और भी न्यूज आएगी, अभी आज तो 31 जुलाई एक बार खत्म हो जाने दीजिए। 31 जुलाई के बाद अगर ओवरऑल you know extend होती है डेट, और अगर नहीं भी एक्सटेंड होती है तो भी ओवरऑल एक पर्टिकुलर फिगर निकल के आएगा जहां पे पता चलेगा कि हाँ भाई आईटीआर नंबर जो फाइल हुए हैं वो बहुत ज्यादा है। तो इस साल जो आईटीआर नंबर्स फाइल हो रहे हैं all India, they are definitely on a higher side. फिर दो इंडियन मिलिट्री एयरक्राफ्ट पहुंचे ऑस्ट्रेलिया के स्ट्रेटेजिक कुकूज आइलैंड पे।
अब सबसे पहले यहाँ पे आप देखो कुकूज आइलैंड की लोकेशन। ये आपको इंडोनेशिया नजर आ रहा है, नीचे की तरफ ऑस्ट्रेलिया नजर आ रहा है, यहाँ पे है आपका कोकोस आइलैंड। ये कोकोस आइलैंड को कीलिंग आइलैंड्स ऑस्ट्रेलिया भी बोला जाता है। और इन आइलैंड्स पे रिसेंटली लैंड हुए हैं इंडियन नेवी का डॉर्नियर मैरीटाइम पेट्रोल एयरक्राफ्ट और Indian air force C one thirty transport aircraft. ये कुकूज आइलैंड में गया इसलिए न्यूज निकल के आ रही है, ठीक है। तो क्या बताया जा रहा है, जो स्ट्रेटेजिक रीच है इंडियन मिलिट्री की और जो इंटरऑपरेबिलिटी है ऑस्ट्रेलिया के साथ, ये यहाँ पे बढ़ रही है। और ये कब देखने को मिला, जब इंडियन पेट्रोल एयरक्राफ्ट और इंडिया का navy Dornier maritime patrol aircraft पहुंचा और ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट पहुंचा ऑस्ट्रेलिया के कीलिंग आइलैंड पे। देखिए ये पर्टिकुलर आइलैंड इंडोनेशिया के बहुत पास है और स्ट्रेटेजिक मैरीटाइम चोक पॉइंट के बहुत पास है। स्ट्रेटेजिक मैरीटाइम चोक पॉइंट के बहुत पास है मतलब, मतलब दोस्तों ये जो पर्टिकुलर यहाँ पे आपको दिख रहा है अंडमान निकोबार आइलैंड्स, ये जो पर्टिकुलर स्ट्रेट है इसको बोला जाता है strait of Malacca. Strait of Malacca के बहुत पास है। तो इस पर्टिकुलर इलाके पे अगर इंडिया और ऑस्ट्रेलिया की नेवी इंगेज करती हैं तो चाइना कभी भी इस पर्टिकुलर आसपास के रीजन में डोमिनेंस स्थापित नहीं कर पाएगा, क्योंकि ऊपर की तरफ अंडमान एंड निकोबार है यहाँ पे और नीचे की तरफ है आपका कुकूज आइलैंड, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पे ऐसा कुकूज आइलैंड की इंपॉर्टेंस को बताया जा रहा है। उसके साथ साथ दोस्तों कुकूज आइलैंड को एक इंपॉर्टेंट बेस की तरह स्टैब्लिश किया जा रहा है for refuelling and operational turn out for Indian military. यहाँ का जो रनवे है इसको ब्रॉड किया जा रहा है, उसको बड़ा किया जा रहा है, रिकंस्ट्रक्ट किया जा रहा है। इतना बड़ा किया जा रहा है कि जो P eight I long range maritime patrol aircraft है इंडिया का, वो यहाँ पे लैंड कर सके, ठीक है ना। ओवरऑल ये जो आर्टिकल छपा है, ये जो पूरी की पूरी न्यूज छपी है, ये स्ट्रेटेजिस्ट नाम के एक पब्लिकेशन में छपी है, जो कि कमेंट्री और एनालिसिस साइट है किसकी, Canberra based think tank Australian strategy policy institute की, ठीक है। तो आगे आने वाले समय में ये जो आपके ऑस्ट्रेलिया और इंडोनेशिया के बीच के आसपास के जो स्ट्रेटेजिक इंटरनेशनल वाटर्स हैं और जो इंपॉर्टेंट चोक पॉइंट्स हैं स्ट्रेट ऑफ मलक्का जैसे, इन पर्टिकुलर इलाके में कुछ कंट्रीज अपना डोमिनेंस ना स्थापित करें, उसके लिए कुकूज जैसे आइलैंड को मिलिट्री बेसिस की तरह स्टैब्लिश किया जाएगा। और बेसिकली इस कुकूज आइलैंड को और भी कुछ वजहों से इस्तेमाल किया गया है। Cocos Island has been a point of cooperation between the space agencies of India and Australia. जो गगनयान का ह्यूमन स्पेस फ्लाइट मिशन है ना इंडिया का, ओवरऑल इसमें ऑस्ट्रेलिया ने एक्टिव सपोर्ट प्रोवाइड किया है कुकूज आइलैंड के कुछ इक्विपमेंट्स को स्टेशन करके। अर्थ ऑब्जर्वेशन के रिस्पेक्ट में, सैटेलाइट नेविगेशन के रिस्पेक्ट में, स्पेस सिचुएशन अवेयरनेस के रिस्पेक्ट में, वेदर और क्लाइमेट, ये वेदर और क्लाइमेट स्टडीज के रिस्पेक्ट में भी कुकूज आइलैंड का एक्सेस मिला है इंडिया को। और ये ऑस्ट्रेलिया की तरफ से एक बहुत वाइटल आउटरीच है इंडिया की तरफ।
समझ गए बात को? इसके रिस्पेक्ट में अगर आप देखो तो पहले बहुत सारे डिस्कशंस हो चुके हैं। इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन में आए थे एनरिको पेलर्मो साहब, जो कि हेड है ऑस्ट्रेलियन स्पेस एजेंसी के, और इन्होंने इसरो के ऑफिशियल्स के साथ बातचीत की थी 2022 में, सितंबर 2022 में। आगे आने वाले समय में भी बड़े स्केल पे कुकूज आइलैंड के ऊपर इंडिया और ऑस्ट्रेलिया का जो एंगेजमेंट है वो बढ़ेगा। 150 मीटर का रनवे एक्सटेंशन किया जा रहा है कुकूज आइलैंड में। कुकूज आइलैंड में जो इंडिया की आप कह लो एक्सेसिबिलिटी है वो आगे आने वाले समय में बढ़ेगी। इससे क्या है, इंडिया की जो स्ट्रेटेजिक रीच है इंडियन ओशन में वो भी बढ़ेगी, इंडिया ऑस्ट्रेलिया का जो बायलैटरल पार्टनरशिप है इंडियन ओशन में वो भी बढ़ेगी। ठीक है, आगे चलते हैं। PM hails fight against drugs says a record 10 lakh KG destroyed. Recently क्या हुआ, मन की बात एड्रेस में पीएम मोदी सामने आए देश के सामने, और उन्होंने बोला है कि भाई देश की एजेंसीज ने जो 10 लाख किलो ड्रग्स सीज किए थे ना 12,000 करोड़ रुपए के, इनको यहाँ पे डिस्ट्रॉय कर दिया। देखिए क्या है, कोई भी एजेंसी, चाहे कस्टम्स हो, चाहे डायरेक्टरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस हो, चाहे नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो हो, अगर ड्रग सीज करता है तो ड्रग एक हाई वैल्यू आइटम है, उसको डिस्ट्रॉय कर दिया जाता है। ठीक है ना। तो ऐसे ही 10 लाख किलो ड्रग्स रिसेंटली पिछले साल में डिस्ट्रॉय किया गया। मतलब अगर आप देखो तो एक हफ्ते दो हफ्ते पहले डेढ़ लाख किलो ड्रग्स डिस्ट्रॉय किया गया, पिछले एक साल में 10 लाख किलो ड्रग्स डिस्ट्रॉय किया गया। और अगर ये ड्रग्स डिस्ट्रॉय नहीं होता तो यह 11 करोड़ लोगों की जिंदगियों को अफेक्ट कर सकता था, उनको बर्बाद कर सकता था। ड्रग्स कैसे लोगों की जिंदगियों को बर्बाद कर देता है, अफेक्ट कर देता है, ये मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है। तो जो 103वां एपिसोड था मंथली रेडियो ब्रॉडकास्ट का मन की बात का, इसमें मोदी जी ने क्या बोला कि 15 अगस्त 2020 को केंद्र की सरकार ने लॉन्च किया था नशा मुक्त भारत अभियान, और ये नशा मुक्त भारत अभियान 11 करोड़ लोगों की जिंदगियों को पॉजिटिवली अफेक्ट कर चुका है। ड्रग्स एक ऐसी प्रॉब्लम है जो कि हमारी सोसाइटी को, हमारे इंडिविजुअल्स को, हमारे घर को तोड़ के रख देती है। जाने कितनी ही मूवीज में पंजाब की ड्रग्स की प्रॉब्लम्स को दिखाया गया, और अगर ड्रग एडिक्शन हो गया तो वो किस हद तक खतरनाक, डेंजरस, परेशान करने वाला हो सकता है, ये मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है। फिर इसके साथ साथ कुछ और एग्जाम्पल्स भी मोदी जी ने अपने मन की बात में लिए, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल 25 साल पहले मध्य प्रदेश के शाहडोल डिस्ट्रिक्ट में एक विलेज था, बिच्चरपुर विलेज। ये इनफेमस था, बदनाम था इलिसिट लिक्वर के लिए। यहां से इलिसिट लिक्वर जो देसी आपके लोग फर्जी दारू थी वो बहुत बेची जाती थी। लेकिन फिर यहाँ पे रहने वाला एक इंडिविजुअल रईस अहमद, एक फॉर्मर नेशनल प्लेयर और कोच है, इसने फुटबॉल को सिखाना शुरू किया लोकल लोगों को, और फुटबॉल बहुत तेजी से प्रमोट किया गया इस गांव में। आज की डेट में इस गांव को मिनी ब्राजील बोला जाता है। 40 नेशनल और स्टेट लेवल के प्लेयर बिच्चरपुर से निकल के आए। फुटबॉल रेवोल्यूशन फैल रहा है इस पर्टिकुलर विलेज से। तो एक जगह से जहां पे हूच लिक्वर फर्जी दारू निकल के आती थी देसी वाली, अब वहां से फुटबॉल के बड़े बड़े प्लेयर्स निकल के आ।
ये पर्टिकुलर बिच्चरपुर फुटबॉल नर्सरी बन गया है देश की। तो ये भी क्या है, एक पॉजिटिव इंटरवेंशन है जो कि इंडिया ने एग्जीक्यूट किया है। और इसके लिए रईस अहमद को देखिए, जीएस पेपर फोर की टर्मिनोलॉजीज के अंदर ये बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, आप इसको नोट्स में इनकॉर्पोरेट कर लीजिए। Raees Ahmed, a former national player and coach, started teaching football at the local youth. कहां पे? आपके बिच्चरपुर विलेज में, शाहडोल डिस्ट्रिक्ट में। तो ये पर्टिकुलर विलेज 25 साल पहले ऊंच लिक्वर, इलिसिट लिक्वर का गढ़ था, और अब ये पर्टिकुलर विलेज मिनी ब्राजील में बदल चुका है, यहाँ पे फुटबॉल प्लेयर्स निकल रहे हैं। तो ये एक्टिव इंटरवेंशन है, एक पर्टिकुलर यूथ के इंटरवेंशन के दम पे ग्राउंड लेवल पे चेंजेस लाने वाला एक बड़ी अच्छी केस स्टडी है। इसको आप जीएस पेपर फोर में एंट्री मार सकते हो। जो मेरे लिए टर्मिनोलॉजीज की जो सीरीज देख रहे हैं ना मेरे मेंटरशिप कोर्स में, वो उस पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन को अपने नोट्स के साथ ज्यादा अच्छे तरीके से एसोसिएट कर पाए। मैंने बताया अपने टर्मिनोलॉजीज के कोर्स में कि कैसे आपको नोट्स में इनकॉर्पोरेट करना है, कैसे आपको इंफॉर्मेशन को आंसर्स में यूज करना है, ठीक है। तो ये जो फुटबॉल रेवोल्यूशन है वो इस बिच्चरपुर से फैल रहा है। बारह सौ फुटबॉल क्लब्स अकेले के लिए शाहडोल और उसके आसपास के इलाके में बन चुके हैं। तो एक जगह पे जहां पे इलिसिट लिक्वर बेची जाती थी वहां पे फुटबॉल बढ़ रहा है। फिर गवर्नमेंट यहाँ पे लॉन्च किया है इंडिपेंडेंस डे पे मेरी माता मेरी मती मेरा देश। ये कैंपेन क्या करता है? ये ऑनर करता है ब्रेव हार्ट्स को, जिन्होंने सुप्रीम सेक्रीफाइसेस किए हैं देश के लिए। इसके लिए पचहत्तर सौ अंश, ठीक है ना, भर के जो मिट्टी है वो लेके आई गई है सैपलिंग्स के साथ दिल्ली में, और दिल्ली में अमृत वाटिका में नियर वॉर मेमोरियल्स पौधे वगैरह लाए गाए जा रहे हैं इसी पर्टिकुलर मिट्टी से। तो नेशनल इंटीग्रेशन के लिए एक बड़ा ही कल्चरल ट्रेड के बेसिस पे अलग-अलग इलाकों की मिट्टी को लाके एक नेशनल यूनिटी का सिंबल देने की कोशिश की जा रही है। किसके थ्रू? इस पर्टिकुलर स्कीम के थ्रू। स्कीम का नाम क्या है? मेरी मती मेरा देश, ठीक है। तो ये सब चीजें फिर पंद्रह अगस्त को हर घर तिरंगा अभियान, ये तो हर साल चलाया ही जाता है। तो इस प्रकार की स्कीम्स के थ्रू देश को जोड़ने का काम किया जा रहा है, यूनिफाइड करने का, यूनिटी का फैलाने का काम किया जा रहा है। तो इस कंटेक्स्ट में ये पर्टिकुलर न्यूज़ आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो देखिए यहाँ पे बड़ी सारी इंपॉर्टेंट चीजें मिली। एक तो दस लाख किलो ड्रग्स डिस्ट्रॉय किए गए, ठीक है ना, नशा मुक्त भारत अभियान के अंदर। उसके बाद ये शाहडोल बिच्चरपुर विलेज वाला एग्जाम्पल, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, इसको नोट्स में जरूर कॉर्पोरेट करना। फिर मेरी मती मेरा देश, इस प्रकार के एग्जाम्पल्स भाई आपके आंसर्स को एनरिच कर सकते हैं, इनको आपको नोट्स में लिखना है। फिर भैया पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल ने सात सैटेलाइट्स को लो अर्थ ऑर्बिट में इंजेक्ट कर दिया है और चार ऐसे और मिशंस जाएंगे इस साल। तो भैया launch vehicle PSLV C fifty six पे सिंगापुर का DSSAR और छह अदर सैटेलाइट्स को लॉन्च किया गया, और इनको कितने किलोमीटर ऊपर ऑर्बिट में इंजेक्ट किया गया है? तो 535 किलोमीटर के सर्कुलर ऑर्बिट में इंजेक्ट किया गया। और इंजेक्शन के बाद ये पर्टिकुलर जो PSLV C fifty six है ये PS4 stage में जा चुका है। PS4 stage मतलब 295 किलोमीटर टू 300 किलोमीटर। देखिए क्या होता है, जो लॉन्च व्हीकल होता है, ठीक है ना, अर्थ है, अर्थ से ऊपर गए, अब लॉन्च व्हीकल ऊपर गया, उसने सैटेलाइट्स को तो 500 550 किलोमीटर का ऑर्बिट में छोड़ दिया, लेकिन वो लॉन्च व्हीकल भी तो वहां पे है, तो वो लॉन्च व्हीकल भी उस ऑर्बिट में घूमता रहेगा, धीरे धीरे उसका ऑर्बिट डिग्रेड होगा और धीरे धीरे आके वो धरती पर क्रैश कर जाएगा। सिंपल है। लेकिन एक प्रॉब्लम होती है दोस्तों, स्पेस डेब्री की प्रॉब्लम। स्पेस डेब्री क्या है? स्पेस डेब्री नॉन फंक्शनल आप कह लो इक्विपमेंट्स हैं जो कि ओवरऑल लो अर्थ ऑर्बिट में घूमते रहते हैं या फिर जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट में घूमते रहते हैं जहां भी उनको लॉन्च किया गया। अब पहले क्या होता था कि ये जो पीएसएलवी की पीएस फोर जो एंड स्टेज होती थी, इस एंड स्टेज के बाद धीरे धीरे करके ऑर्बिट जो होता है वो डिग्रेड करता है और वो अर्थ के अंदर आके क्रैश कर जाती हैं सैटेलाइट्स। इस पी एस फोर स्टेज की जो हाइट रखी गई है वो रखी गई है two ninety five into three hundred kilometre को जानबूझ के कम रखा गया। इससे होगा क्या, पहले ओवरऑल डिकेड्स तक ये सैटेलाइट ऑर्बिट में घूमा करते थे। अब चूंकि आपने इनकी हाइट को 295 किलोमीटर इंटू 300 किलोमीटर रखा है, ये मैं लॉन्च सैटेलाइट की बात कर रहा हूं जिसकी कोई यूटिलिटी नहीं है। जब P S L V C fifty six ऊपर गया ना, वो सात सैटेलाइट्स को लेके गया, जिसमें से सिंगापुर का D S S A R satellite था जो कि एज अ पार्टनरशिप डेवलप किया गया D S T A, government of Singapore S T engineering के बीच में। इसके साथ साथ कुछ और सैटेलाइट्स थे, जैसे वेलॉक्स ए एम था, तेईस किलो का टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेशन मेट्रो सैटेलाइट, फिर एक आर्केड था atmospheric coupling and dynamics explorer, फिर एक एक्सपेरिमेंटल सैटेलाइट था Scoob two three U nano satellite था, टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेटर पेलोड का न्यूलियंस न्यू स्पेस का सैटेलाइट था, advance three U nano satellite था, बहुत प्रकार के यहाँ पे सैटेलाइट्स थे। तो ये जो सात सैटेलाइट्स हैं ये तो भाई आपके 535 किलोमीटर के सर्कुलर ऑर्बिट में छोड़ दिए गए। जो लॉन्च करके लेके गया था ना P S L V C fifty six, उसको भी तो डिस्पोज ऑफ करना है, तो उसको डिस्पोज ऑफ किया गया है two ninety five into three hundred kilometre के ऑर्बिट में। तो अब ये दो महीने के अंदर डिग्रेड करके ओवरऑल समुंदर के ऊपर या फिर एटमॉस्फेयर में जल के डिस्पोज ऑफ हो जाएगा। समझ गए? पहले ओवरऑल ये जो लॉन्चिंग सैटेलाइट्स होते थे ना, ये एक हायर ऑर्बिट में डिस्पोज ऑफ होते थे, तो ये डेकेड्स तक उस ऑर्बिट में घूमा करते थे और स्पेस डेब्री में कंट्रीब्यूट करते थे। तो पीएसएलवी का ये जो आखिरी स्टेज है पीएस फोर स्टेज, इस स्टेज को बहुत ज्यादा एडवांस किया जा रहा है, कम हाइट पे इस पर्टिकुलर स्टेज को रखा जा रहा है ताकि कुछ महीनों के अंदर ही वो ऑर्बिट से बाहर निकल जाए सैटेलाइट, नीचे समुंदर में आके क्रैश कर जाए, ताकि वो स्पेस डेब्री को कंट्रीब्यूट ना करे। क्योंकि जितनी ज्यादा स्पेस डेब्री होगी उतना ही मुश्किल होगा हमें फ्यूचर लॉन्चेस को कंडक्ट कर पाना। फिर अगला, African leaders leave Russia summit without grain deal. आपको पता है बहुत सारे अफ्रीकन लीडर्स इस समय पर रशिया में जा रहे हैं मीटिंग के लिए। 2019 में जब मीटिंग हुई थी ना, तब जब रशिया के 54 हेड्स ऑफ स्टेट्स और गवर्नमेंट थे, उसमें से 43 ने मीटिंग को अटेंड किया था। लेकिन इस बार अभी 2023 में जो मीटिंग हुई ना, चौवन हेड ऑफ स्टेट्स में से केवल 20 अफ्रीका के स्टेट्स के हेड ऑफ स्टेट्स ने मीटिंग को अटेंड किया। ठीक है भाई, अब क्या है, अफ्रीका की जो कंट्रीज हैं वो जो ब्लैक ग्रेन सी की जो डील थी ना, जिसके चलते यूक्रेन और रशिया के जो वीट एक्सपोर्ट्स थे वो इंटरनेशनल मार्केट में जा सकते थे, इससे रशिया ने अपने आप को वापस खींच लिया। रशिया का क्या बोलना था कि यूक्रेन लगातार हमारे एसेट्स के ऊपर अटैक कर रहा है, तो हम इस ब्लैक ग्रेन डील को एक्सेप्ट नहीं कर सकते, यूक्रेन के एक्सपोर्ट्स को अलाउ नहीं कर सकते। अब इसके चलते अफ्रीकन कंट्रीज डायरेक्टली अफेक्ट हो रही हैं, क्योंकि अफ्रीकन कंट्रीज में ग्रेन्स की, खाने पीने की कमी है, तो इस बात से अफ्रीकन कंट्रीज नाराज है। रशिया बोल रहा है आप नाराज क्यों हो, हम आपको ग्रेन्स देंगे। तो पच्चीस हजार से लेके पचास हजार टन्स ऑफ ग्रेन्स को फ्री ऑफ कॉस्ट छह अफ्रीकन नेशंस को अगले तीन से चार महीनों में भेजा जाएगा। लेकिन ये अमाउंट बहुत कम है दोस्तों। अगर आप यूएन वर्ल्ड फूड प्रोग्राम की बात करो तो ये सात लाख पच्चीस हजार टन ग्रेन भेजते हैं अफ्रीका की गरीब कंट्रीज में। और ये जो particular UN world food programme को सप्लाई मिलती थी ना, वो ब्लैक ग्रेन सी, ब्लैक सी जो ग्रेन डील थी ना, उसके तहत जो वीट आ रहा था उससे सप्लाई मिल रही थी। अब उसको बंद कर दिया यहाँ पे रशिया ने। तो रशिया ओवरऑल दिखा रहा है अपने आप को कि भाई हम इंटरनेशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी को एक्सेप्ट करते हैं, हम अफ्रीका की गरीब कंट्रीज में भुखमरी नहीं आने देंगे, जो भी कॉमर्शियल फायदा होगा बम्पर वीट हार्वेस्ट का वो हम अफ्रीका के साथ शेयर करेंगे। लेकिन जितना क्वांटम यहाँ पे व्लादिमीर पुतिन अलाउ कर रहे हैं वो यूएन वर्ल्ड फूड प्रोग्राम से बहुत ज्यादा कम है, इसलिए रशियन लीडर्स यहाँ पे बहुत ज्यादा खुश है नहीं। दो लीडर्स यहाँ पे, एक तो प्रेसिडेंट ऑफ इजिप्ट और प्रेसिडेंट ऑफ साउथ अफ्रीका, ये बहुत ज्यादा आउटस्पोकन थे, रशिया को क्रिटिसाइज कर रहे थे। उनका ये बोलना था कि ब्लैक सी इनिशिएटिव को कंटिन्यू रहने दीजिए, ब्लैक सी को ओपन रहने दीजिए। लेकिन यहाँ पे पुतिन ने और रशिया ने पलट के जवाब दिया कि भाई आप हम पे क्यों नाराज हो रहे हो, अगर यूक्रेन हम पे अटैक करेगा तो हम तो पलट के वार करेंगे ही करेंगे, अगर आपको शांत कराना है तो यूक्रेन को भी शांत कराओ, हम अपने आप शांत हो जाएंगे। तो ये सब बातें यहाँ पे हुई। फिर भाई एक और न्यूज है, decoupling from China is merely an illusion says French finance minister. France के फाइनेंस मिनिस्टर पहुंचे बीजिंग के अंदर। अब चूंकि वो चाइना गए हैं तो चाइना के रिस्पेक्ट में थोड़ा पॉजिटिवली ही बोलेंगे। तो यहां पे ओवरऑल फ्रांस के फाइनेंस मिनिस्टर ने Chinese vice premier He Lifeng के साथ मुलाकात की। ब्रूनो ली मेयर फ्रांस के फाइनेंस मिनिस्टर दिख रहे हैं। इन्होंने बोला कि भाई देखिए, पूरी तरीके से चाइना की इकोनॉमी के साथ डीकपलिंग नहीं की जा सकती। वेस्टर्न कंट्रीज कहीं ना कहीं चाइना के साथ अपना कनेक्ट बना के रखेंगे, यूरोपियन कंट्रीज चाइना के साथ कनेक्ट बना के रखेंगी। तो अगर आप ये सोचते हैं कि अमेरिकन, यूरोपियन और चाइनीज इकोनॉमी एक दूसरे के साथ पूरी तरीके से डीकपल हो सकती हैं, तो वो कभी नहीं हो सकती, इस बात की कोई पॉसिबिलिटी ही नहीं है। ज्यादा से ज्यादा क्या हो सकता है, डी रिस्किंग हो सकती है। यूएस भी और यूरोप भी और फ्रांस भी, जर्मनी भी, ये सब डी रिस्किंग की बात करें। डी रिस्किंग का मतलब डी कपलिंग नहीं है, इसका मतलब चाइना से अलग होना नहीं है, इसका मतलब चाइना उनके लिए रिस्क नहीं, इसका मतलब यह है कि वो अपनी डिसीजन मेकिंग में इंडिपेंडेंट हैं, वो चाइना के ऊपर पूरी तरीके से डिपेंडेंट नहीं हो सकते, उनको अपने ट्रेडिंग पार्टनर्स को डाइवर्सिफाई करना है। एक्चुअली में फ्रांस की अप्रोच डी कपलिंग ना होकर डी रिस्किंग है, ऐसा फ्रेंच फाइनेंस मिनिस्टर यहां पे कह रहे हैं। ठीक है ना। तो चाइना को और रिस्पॉन्सिबल होने की तरफ कह रहे हैं, साथ साथ चाइना को थोड़ा बहुत मक्खन भी मार रहे हैं कि हम भाई आपके साथ ट्रेड कर रहे हैं, पूरी तरीके से हम आपसे अलग नहीं है। और finally, what is Sam Altman's biometric project? देखिए, चैट जीपीटी के लॉन्च के चलते एक और लॉन्च है जिसके ऊपर पूरी तरीके से लोगों का ध्यान नहीं गया, वो था भाई open AI CEO Sam Altman. देखिए 24 जुलाई को जो ओपन एआई के सीईओ सैम अल्टमैन है, ये ट्विटर में गए और इन्होंने वर्ल्ड कॉइन प्रोजेक्ट लॉन्च किया।
इस पर्टिकुलर वर्ल्ड कॉइन प्रोजेक्ट के लॉन्च को उतना ज्यादा कवर किया नहीं गया, कवर किया गया था बट चूंकि चैट जीपीटी लॉन्च किया तो वर्ल्ड कॉइन की तरफ लोगों का ध्यान गया नहीं। वर्ल्ड कॉइन सिंपल लॉजिक के काम करता है, आपकी आंखों की आइरिस की स्कैनिंग की जाएगी, उनकी इमेजेस ली जाएंगी और उसके बेस पे आपका एक ह्यूमन डाटाबेस यहाँ पे तैयार किया जाएगा। आपको एक यूनिक आईडी दी जाएगी जिसको बोला जाएगा वर्ल्ड आईडी, और आपको कुछ क्रिप्टो करेंसी यहाँ पे दी जाएगी। क्यों? क्योंकि आप वर्ल्ड कॉइन प्रोजेक्ट के अंदर अपने आप को इन्वॉल्व कर रहे हो तो आपको गिफ्ट के तौर पे कुछ क्रिप्टो करेंसी दी जाएगी। ये दुनिया का लार्जेस्ट आइडेंटिटी और फाइनेंशियल पब्लिक नेटवर्क होगा, ऐसा सैम एल्टमैन ने यहां पे बोला। तो वर्ल्ड कॉइन इनिशिएटिव उतना फेमस नहीं रहा है बट ये बहुत सिग्निफिकेंट है। It is an initiative to create a digital network in which everyone can claim some kind of stake and join the digital economy. इस पर्टिकुलर नेटवर्क के अंदर एक डिवाइस ऑर्ब नाम का दिया जाता है वर्ल्ड कॉइन के वॉलंटियर्स को, इनको ऑर्ब ऑपरेटर्स बोला जाता है। ये ऑर्ब ऑपरेटर्स दुनिया भर में डिप्लॉयड हैं, लोगों के आइरिस पैटर्न को कलेक्ट करते हैं, उसके बेसिस पे बायोमेट्रिक डाटा यहाँ पे जनरेट होता है, एक वर्ड आईडी जनरेट होती है एक इंडिविजुअल की और उसको उसका क्रिप्टो क्रेडेंशियल्स दे दिए जाते हैं। यहाँ पे W L D crypto coins भी दिए जाते हैं ओवरऑल एक लिमिटेड अमाउंट में इन लोगों को जो कि वर्ल्ड कॉइन प्रोजेक्ट के अंदर अपने आप को एनरोल करा रहे हैं। इस पर्टिकुलर वर्ल्ड कॉइन प्रोजेक्ट के अंदर यह भी बोलना है कि एक बार आपकी आइरिस की इमेज ली गई और इमेज के बेसिस पे आपकी एक आईडी बना दी गई, उसके बाद आपकी जो इमेज है उसको यहाँ पे डिलीट कर दिया जाएगा डिफॉल्ट बेसिस पे। हाँ, अगर आप खुद बोलते हो कि आप वॉलंटरली आप अपने डाटा को शेयर करना चाहते हो तो आपकी इमेज डिलीट नहीं होगी। ओवरऑल सैम एल्टमैन का बोलना है कि जो यूरोप के जीडीपीआर है, जनरल डाटा प्रोटेक्शन रूल्स हैं, उससे कॉम्प्लाइंट है ये वर्ल्ड कॉइन प्रोजेक्ट। तो बेसिकली वो इंडिविजुअल्स जो अपनी एक वर्ड आईडी बनाना चाहते हैं और उस वर्ड आईडी बनाने के लिए उनको अपना नाम, phone number, email address share करने की जरूरत नहीं है। जो इमेजेस हैं वो भी डिलीट कर दी जाएंगी until unless overall users data custody अपनी ना देना चाहें। मतलब अगर खुद से यूजर अपनी डाटा कस्टडी देना चाह रहा तब कोई प्रॉब्लम नहीं, नहीं देना चाह रहा तो उसकी इमेजेस को यहाँ पे डिलीट किया जाएगा। उसके बायोमेट्रिक स्कैन के आधार पर उसकी एक आइरिस आईडी बना दी जाएगी और उस आइरिस आईडी की बेसिस पे कभी भी स्कैन करके उसकी आइडेंटिटी को वेरीफाई किया जा सकता है। इस वर्ल्ड कॉइन प्रोजेक्ट को इंडिया के अंदर भी लॉन्च किया जा रहा है। So thank you for watching friends. आज के एडिटोरियल में और करंट अफेयर्स में इतना था। आई होप आपको मजा आया हो लेक्चर में, कुछ ना कुछ यूजफुल जानने को मिला हो। अपने व्यू पॉइंट, अपने कमेंट्स नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देना। कई सारे लोग बोलते हैं कि आज की डेट में लेक्चर होलिस्टिक नहीं होता। दोस्तों बहुत होलिस्टिक होता है। क्या है, 45 मिनट के अंदर मैं आपको केवल 4-5 चीजें बताऊं और इसी पर्टिकुलर टाइम फ्रेम में मैं आपको 10 से 13 चीजें बता दूं जो कि मैंने आज बताई। आज मैंने 14 टॉपिक्स आपके साथ डिस्कस किए हैं, 4 एडिटोरियल्स और 10 करंट अफेयर्स। तो अपने आप में एक होलिस्टिक कवरेज तो यही होगा ना। 4 आर्टिकल्स में 45 मिनट तक आपको जबरदस्ती एक्सपेंड करके बता रहा हूं, उसमें मजा नहीं है। और 14 आर्टिकल्स उतने होलिस्टिकली बताऊंगा तो लेक्चर दो ढाई घंटे का हो जाएगा और उतना मेरे लिए पॉसिबल भी नहीं है। मैं भी एक ह्यूमन हूं दोस्तों, यही लेक्चर बनाने में 3 से 4 घंटे चले जाते हैं, तो उतना मेजर कैसे होगा। उस मेजर के लिए आप चाहें तो मेंटरशिप कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। उसमें बहुत सारे लोग बोलेंगे सर वो तो पेड है, वो खैर आपके उसके ऊपर है। So thank you for watching friends. Video को लाइक और शेयर कर दीजिएगा।